हेलो बच्चों कैसे आघ सारे तो लाइस्ट वीडियो में हम हम कैमीकल बॉन्ड कमी कल बॉान्ड किस त्रीके से कैमिकल बॉफ्ट पिर वोते हैं उनके बारहे हम theorem तो उक्टेट रूल है वो फोलो होता है एनुस फोलो होने के अकोर्डिंग ही हमारे पास डिफ्रेंट्स मॉलिक्यू प्रिप्रेड होते हैं उनके बीच में केमिकल बॉंडिंग होती है और उनको हम किस तरीके से रिपर्जेंट करते हैं यह ओर्डी हम लास्ट वीडियो में डिसक्स कर चुके हैं this video is mainly for कि how to represent a levy structure in a different consequence and how to represent these structure in a dot or in close manner okay so in structures को हम represent करते हैं इसके साथ साथ जो हम explain करते हैं वह है कि हमारे पास फॉर्मल चार्ज क्या है कि फॉर्मल चार्ज है उस फॉर्मल चार्ज किस तरीके निकाला जाता है तो इनके बारे में हम वन बाइवान हम डिसकस करने वाले इस वीडियो ओके लाट्स को ओक्टेट रूल तो ओक्टेट रूल के लिए मुस्ली पहले कोसल एंड लेवीज कोसल एंड लेवीज सांटिस्ट थे उन्हें 1960 में अगेंड डावलाप किया और इस थोरी को उन्हें जो केमिकल कंबिनेशन है बिट्वीन एटम केमिकल कंबिनेशन इस थोरी को उन्हें एक नाम दिया इसको बोला जाता है इलक्टोनिक थोरी इलक्टोनिक थोरी और केमिकल बॉंडिंग केमिकल बॉंडिंग इसमें इन्होंने कहा था कि एटम जो होता है वो कंबाइन होता है या तो ट्रांसपर ओफ वेलेंस एलक्टोन ट्रांसपर ओफ वेलेंस एलक्टोन ट्रांसपर ओफ वेलेंस एलक्टोन ट्रांसपर ओफ वेलेंस एलक्टोन और बाइदा शेरिंग ओफ वेलेंस एलक्ट्रोन शेरिंग के मतलब होता है यह दूसरे क्सा तो कम्प्रिटली सियर करना और ट्रांसफर या तो गैन कर रहा है गैनिंग ओफ एलक्ट्रोन या फिर लूजिंग ओफ एलक्ट्रोन यह दो चीज हो रही है तो in order to have an octet तो यह जो हो रहा है यह किसकी वज़े से हो रहा है सियरिंग और ट्रांसफर यह हो रहा है totally किसकी वज़े से octet rule को complete करने के लिए यह अपने अपने जो Octate है उसको Fulfilled करने के लिए और इसी Fulfilled के लिए वज़े से इसको जो नाम दिया गया है वो क्या दिया गया था Octate Rule, ओके, Next है कि हमारे पास जो Covalent Bond जो बनते हैं, वो किस तरीके से बनते हैं, Covalent Bond तो Levy's जो Postulates थे, Lang Muller, Lang Muller था, एक Scientist था Lang Muller, उसने 1919 में, ठीक है, 1919 में, जो Levy's के Postulates थे लेवीज ने अपने Postulates थे दे, इससे पहले जो मैंने लास्ट वीडियो में डिसकस किये थे, उसने अपने Postulates किये थे, उन Postulates को उन्होंने क्या किया, अरेंज किया, और एक नई टर्म इंट्रोड्यूज करी, जिसको बोला जाता है, Call and Bond दिम तो Levy's लेवीज ने जो थोरी थी, इसमें कहा गया था, कि जो भी कोई Atom है, वो अपने साथ Combine होगा, और अपने Octate को वो Complete करेगा, ठीक है, और इन्हीं की According ही, इन्होंने कुछ अपने Points डिसकस किये थे, कि किस तरीके से हम उसको, मालो इन्होंने एक Example के तरू मैं आपको समझाओं, मालो इन्होंने क्या लिया था, क्लोरीन लिया था, अब क्लोरीन का आपको पता है, क्लोरीन में Outermost में 7 Electrons present होते हैं, ठीक है, कितने Electrons present है, 7 Electrons present, तो 2, 4, 6, 7, 7, ठीक है, अब CL2 है, तो कितने होंगे CL, कितने होंगे 2 होंगे, तो 2, 4, 6, 7, अब इसे पूरे होने कि लिए एक की जड़ आते क्योंकि 8 இர उक्ते होता है बाता है अच्छ के लए इसे एक फी जड़ रहे थे यह क्या करता है अपना एक लक्तों यह और एक लक्तों यह आपस में prof सेर कर लेते हैं जैसाे सेर कर ने का मतलब है यह इसके पास पो रहे के पास रहेगा तो जो अब इसको जड़ रहें तो दो चार छे अंद दो आठ श्रॉट स्ट्रॉक्चर लेविडर स्ट्रॉक्चर कैन वी रिपर्जेंट बाइ रिटन फॉर अदर मॉल्यकूल सच जैसे माल हम वाटर के लिए रिपर्जेंट करें कि हमार पास एक ऑक्सीजन ह हैं ऑक्सीजन कितने होते हैं 6 होते हैं 2,4 और इधर हमार पास 6 हो गए हाइड्रोजन कितने हैं 1 है इधर भी हाइड्रोजन का कितना 1 है तो यह क्या करेगा एक इधर शियर कर लेगा एक इधर शियर कर लेगा ठीक है तो यह क्या है ऑक्सीजन का रिपर्जेंटेशन तो इस इस तरीके से रिपर्जेंट करते हैं तो अब इसके कुछ कंडिशन्स क्या है कि इज बॉंड इस फॉर्मड इज बॉंड इस फॉर्मड बाइश सेरिंग ओफ शेरिंग ओफ वन इलक्टों शेरिंग ओफ इलक्टों पियर शेरिंग ओफ इलक्टों पियर बिट्विन दा एटम्स ओके एक तुए होगें जेकेंड पॉइंट क्या हो सकता है इच कंबाइणिंग एटम इच कंबाइणिंग एटम एटम कंट्रिब्यूट एट एट लिस्ट वन इलक्टों तुद शेरिंग जो भी कंट्रिब्यूट करता है एक लक्टों वो जरूर्ष शेरिंगा ठीक है और दूसरा क्या है थार्ड क्या है यह नॉबल गेस के इलक्टोंिक कॉन्फिगरेशन अचीव करते हैं फॉर्थ ओक्टेट रूल फॉलो करते हैं ठीक है यह सारे क्या है इसके पॉइंट से क्लियर तो कोई भी मॉलिकूल हो क्यों ना हो वो कहीं न कहीं दो से एक साथ कंबाइन होता है और कंबाइन होके वो सिंगल डबल ये ट्रिपल कॉवलेंट बॉन्ट बनाता है ठीक है सिंगल बना लिया डबल बना लिया ये ट्रिपल बना लिया सिंगल बनता है और इस यह ज इस तरीक से वह combine होते हैं अगर हम वो if 2 atom shared Two pair of electrons अगर 2 atom हैं और two pair of electrons sheer कर रहे हैं तो तो कैसा बनाएगा double bond बनाएगा double bond पिर पनेड़ करएगा जैसे हम ले लेके example carbon dioxide का तो carbon dioxide oxygen का होगे तो चार पांच छै कब घोगे यहां एक इलक्टोन हो गये तो यह oxygen double bond, c double bond, तो यह क्या हो गया? double bond आ गया क्योंकि है दो इलक्टोन की यहां भी दो इलक्टोन की एर कर रहा तो इस वाजे चाहित हम कह सकते हैं कि यह multiple bonds prepare कर सकते हैं clear? ओके? तो यह हैं Lavish representation of some molecules इस तेबल में बहुत सारे एक्जामपल से हैं यह कुछ एक्जामपल से की जैसे हमार पास है हमार पास इस तरीके से रिपरेजेंट करते हैं O3, NF3, CO3, HNO3, यह एक्जाम्पल से कुछ आपके, खिलिए, तो इस तरीके से यह double, triple bond prepare करते हैं, यह कुछ और एक्जाम्पल से हैं, इन ही कई, ओके, तो I think all the students like my video, thank you guys, have a nice day.